नमस्कार साथियों, जय हिंद। मैं आपका साथी राजपाल चौधरी स्वागत करता हूं मेरे सभी नौजवान और विद्वान साथियों का Study Exam Academy में। सभी साथी लाइव जुड़ जाएं। साथियों, राजस्थान पशु परिचर भर्ती जिसकी हम लगातार यहां पर तैयारी कर रहे हैं। कुछ विद्यार्थी बोल रहे हैं कि सर रेगुलर क्लास नहीं आ रही, तो आपको डेली क्लास मिलेगी देखने को, ठीक है, इसलिए आप सभी साथी जुड़ जाएं। एक क्लास आपको मिलेगी ए पार्ट की, दूसरी बी पार्ट की। इस क्लास में हम बी पार्ट करेंगे जिसमें पशु से संबंधित, पशुधन विज्ञान से संबंधित, पशु से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे और 45 सवाल इस क्लास से यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो आप सभी साथी जुड़ जाएं, बहुत ही शानदार अपनी तैयारी हम होने वाली है। रेगुलर रेगुलर क्लास आपको सुबह शाम दोनों टाइम देखने को मिलेगी। पहला सवाल है कि निम्नलिखित में से क्रॉस ब्रीड गाय की क्रॉस ब्रीड गाय कौन सी है? बहुत ही शानदार सवाल है। कौन सी यहां पर गाय है इनमें से क्रॉस ब्रीड है? करन स्विस, जर्सी, ब्राउन स्विस या डोल्ड स्टीन? जल्दी से कमेंट करें। जिस भी साथी को आंसर आ रहा है कमेंट करें भाई। हाँ, सभी साथी जुड़ जाएं और जो साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। कौन सी क्रॉस ब्रीड गाय की नस्ल है? करन स्विस। जो साथी ए आंसर दे रहे हैं उन सभी का राइट आंसर आ चुका है। मैं देख लेता हूं एक बार किस किस का करेक्ट है। बिल्कुल सभी का राइट है। कुछ साथी बोल रहे हैं कि सर हमें पशु परिचर भर्ती का संपूर्ण कोर्स चाहिए, तो बिल्कुल आप अभी Study Exam Academy का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। वहां पर आपको live classes, test series, free notes वगैरह, यानी संपूर्ण आप पूरा कोर्स आपको वहां पर मिल जाएगा पूरा, ठीक है, दोनों पार्ट का। नेक्स्ट अलग आ, अब देखो थोड़ी सी जानकारी देखते हैं करन स्विस के बारे में। करन स्विस नस्ल भारतीय साहिवाल और अमेरिका से मंगाई गई ब्राउन स्विस नस्ल के सांडू के हिमाकृत वीर्य से राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में पैदा की गई थी। हरियाणा के संस्थानों पर यह नस्ल पाई जाती है। हरियाणा के संस्थानों में यह नस्ल हमें देखने को मिलती है, तो ये आप ध्यान रख लेना बेसिक इसके बारे में थोड़ा सा। नेक्स्ट अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। सेकंड सवाल है साथियों, भैंस की किस नस्ल में हंसिया के आकार के एवं छोटे सींग पाए जाते हैं? भैंस की कौन सी नस्ल है जिसमें हंसिया नहीं होती, जो खेत में काम लेते हैं किसान है, उसके आकार के छोटे सींग पाए जाते हैं? जाफराबादी, सूरती, मुर्रा, नीली। देखो ये भैंस की नस्लें हैं अलग अलग। साथियों यदि आप पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं तो जितनी भी पशु है उन पशुओं की नस्लों के बारे में आपको पता होना जरूरी है। कौन किसी भी पशु की नस्ल के बारे में आपको सवाल पूछा जा सकता है। हाँ, वैसे अपने कोर्स में आपको सारी डिटेल वहां पर मिल जाएगी जो साथी जुड़े हुए हैं। भैंस की किस नस्ल में है भाई हंसिया के आकार के छोटे चपटे सींग पाए जाते हैं?
बी आंसर आ रहा है सूरती, बिल्कुल है। है अरे कितनी सूरत, सूरत कितनी अच्छी लगेगी रे भैंस की, है हंसिया के आकार के एवं छोटे जिसमें सींग होते हैं, है छोटे सींग कितने अच्छे, बड़े बड़े हैं, लंबे लंबे सींग होते हैं वो अच्छे नहीं लगते, छोटे हंसिया के आकार के सींग बहुत अच्छे लगते हैं, यानी सूरत इनकी बहुत अच्छी होती है, तो यह सूरती हो जाएगी। याद रखने की अपनी देसी ट्रिक आप हमेशा प्रयोग करें ताकि हमें थोड़ा आसानी रहे। देखो थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। सूरती भैंस के शरीर का आकार उत्तम होता है और कुछ मध्यम भी होता है। पेट आगे की ओर पतला होता है और पीछे की ओर थोड़ा चौड़ा होता है, आगे से पतली और पीछे से चौड़ी होती है। सिर लंबा होता है, चौड़ा होता है, सींगों के बीच में गोल और पीठ सीधी होती है। सींग बिल्कुल गोल होते हैं, पीठ इसकी सीधी होती है, आंखें इसकी उभरी हुई होती है और सींग इसके हंसिया के आकार के होते हैं, यानी इसकी सूरत कुल मिलाकर बहुत अच्छी होती है, इसलिए ये सूरती नस्ल है। ठीक है, चलो अगला देखते हैं नेक्स्ट सवाल। अगला सवाल है कि बड़ा आकार, आकार बड़ा है, ऊंचा कद है, ऊंचाई ज्यादा है, रोमन नाक है, बड़े लटके हुए कान और पीछे घने बाल वाली बकरी की नस्ल कौन सी है? देखो बकरी की नस्ल पूछी गई है, है अल्पाइन, नुबियन, जमुना पर, जमुनापारी या बर्बरी। कौन सी नस्ल है भाई जिसका आकार बड़ा होता है, ऊंचा कद होता है, है रोमन नाक, लटके हुए कान होते हैं, पीछे घने बाल होते हैं, ऐसी बकरी की नस्ल कौन सी है? कमेंट करो देखें। जमुनापरी, बिल्कुल सी आंसर यहाँ पर राइट आ चुका है। जो भी साथी सी बता रहे हैं उन सब का करेक्ट आंसर आ चुका है, बहुत ही बढ़िया। देख इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। जमुनापारी बकरी का आकार बड़ा, कद ऊंचा, टांगे लंबी, माथा उठा हुआ, कान बड़े लटके हुए, सींग तीस सेंटीमीटर लंबे, उठी हुई रोमन नाक तथा जांघों पर पीछे की ओर घने बाल होते हैं। शरीर का रंग इसका सफेद होता है, <coughs> बिल्कुल सफेद रंग की होती है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला देखो क्या सवाल है कि बीटल किसकी नस्ल है भाई, बताओ देखें। बकरी, घोड़ा, भैंस या गाय? कमेंट करो देखें बीटल किसकी नस्ल है। बीटल बे से बे मिला दो, अरे क्या बताया है भाई, बे से बे मिला दो तो बीस से क्या हो जाएगा, बकरी हो जाएगा। है बकरी की नस्ल है, किसकी है? बकरी की। इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। बीटल बकरी की नस्ल है पंजाब के गुरुदासपुर से जिसकी उत्पत्ति मानी जाती है। इसकी उत्पत्ति पंजाब के गुरदासपुर से हुई थी। ये जमुनापुरी नस्ल की बकरी से मिलती जुलती है। नेक्स्ट अगला सवाल है कि केंद्रीय बकरी शोध संस्थान कहां पर स्थित है? ये तो सबको आना चाहिए, जीके में भी पूछा जाता है। मखदूम, हिसार, बेंगलोर या भोपाल। केंद्रीय बकरी शोध संस्थान कहां पर स्थित है? कमेंट करो देखें।
राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाँ, दोनों टाइम क्लास रहेगी, शाम को आठ बजे भी क्लास होगी जिसमें हम ए पार्ट पढ़ेंगे और सुबह जो अपनी क्लास होगी उसमें हमें बी पार्ट पढ़ रहे हैं। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, मखदूम। जो साथी ए आंसर दे रहे हैं I hope उन सबका करेक्ट आंसर है। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेना जरूरी है। केंद्रीय बकरी शोध संस्थान उत्तर प्रदेश के मखदूम में स्थित है, ये उत्तर प्रदेश में है। इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। स्थापना कब हुई थी? हाँ, 1979 में। अगला सवाल आपके सामने, भदावरी नस्ल की भैंस के मादा पशु का भार कितना होता है? भदावरी नस्ल की, देखो भैंस से बे मिला दो, भैंस, भैंस की नस्ल है भदावरी, है, मादा पशु का भार कितना होता है? कमेंट करो भाई, देखें किस किस का करेक्ट आंसर आता है। बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है सभी का। देखो 350 से 400 किलोग्राम कितना होता है? 350 से 400 किलोग्राम। इसके नर पशु का भार, इसके जो देखो मादा पशु का होता है 350 से 400, लेकिन नर पशु का भार 400 से 450, 450 किलोग्राम होता है और मादा पशु का भार होता है 350 से 400 किलोग्राम। तथा प्रबल ब्यांत की जो उम्र होती है वो होती है 48 से चौपन महीने। कितने महीने होते हैं? 48 से चौपन महीने होते हैं, 54। इस नस्ल की भैंस की दूध क्षमता 900 से 1200 किलोग्राम प्रति ब्यांत और दूध में वसा की मात्रा 12 से 14 परसेंट होती है। तो ये बेसिक जो एक्स्ट्रा जानकारी है ये भी आपको साथ में होना जरूरी है ताकि आपके अच्छे नंबर आ सके, अच्छा अपने स्कोर कर सके परीक्षा में। अगला सवाल है कि जाफराबादी किस पशु की नस्ल है? भैंस, गाय, बकरी या भेड़? ये हम पहले भी मैं बता चुका हूं, अब किसी का गलत नहीं आना चाहिए। जल्दी से कमेंट कर दो, देखें मैं देख लेता हूं कमेंट आपका। जाफराबादी किस पशु की नस्ल है? चलो और इस, इस नस्ल की और सारे नाम बता देता हूं। मुर्रा, सूरती, रावी, भदावरी, मेहसाणा, जाफराबादी, ये सारी की सारी किसकी नस्ल है भाई? भैंस की है, बिल्कुल भैंस की नस्ल है। जो साथी ए बता रहे हैं भैंस, उन सब का राइट है। अब देखो एक बार थोड़ी सी हम नस्लें देख लेते हैं कि कौन से कौन से जानवरों की कौन कौन सी नस्लें देखने को मिलती है, क्योंकि यहां से सवाल हमें पूछा जाता है। देखो भेड़, भेड़ की नस्ल होती है मगरा, चोकला, मेरिनो, कराकुल। ये आप नोट कर लें, लिख लें, ये भेड़ की नस्लें हैं। भैंस की होती है मुर्रा, सूरती, रावी, भदावरी, मेहसाणा, जाफराबादी, ये भैंस की नस्लें हैं। बकरी की होती है जमुनापरी, बीटल, टोगेनबर्ग, ये बकरी की होती है। ठीक है, तो एक बार आप इनको नोट जरूर कर लेना रोककर, ये नस्लें पूछी जाती है।
अब देखो इसके अलावा भी कुछ नस्लें और भी है, जैसे गाय की हो गई, ऊंट की हो गई। ऊंट की होती है बीकानेरी ऊंट, मेवाड़ी ऊंट, जैसलमेरी हो गई। इसके अलावा गाय की हो गई गिर, थारपारकर, हाँ थारपारकर, राठी, नागौरी, ये गाय की नस्लें हैं। अगला सवाल साथियों कि लंबी पूंछ, लटकता हुआ गल कंबल, इसके अलावा छोटे व मोटे सींग किस गाय की विशेषता है? पूंछ जिसकी लंबी होती है, लटकता हुआ गल कंबल होता है, यहाँ से लटकता हुआ गला आपको दिखेगा, देखने को मिलेगा। छोटे और मोटे सींग, ये किस गाय की विशेषता है? जल्दी से कमेंट करो। राठी, थारपारकर, जर्सी और गिर। ये देखो गाय की नस्लें आपको यही याद हो जाएगी। है कौन कौन सी है? राठी, थारपारकर, जर्सी और गिर। नागौरी भी है। ये सब गाय की नस्लें हैं। तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? तो ये राठी है। कौन सी गाय होती है? राठी गाय होती है। ये दूध भी बहुत ज्यादा देती है, आपको पता होगा, है हाँ, ज्यादा दूध देने वाली है। नेक्स्ट अगला सवाल क्या है कि इस नस्ल के पशु का रंग हल्का सफेद, हल्का सफेद, हल्का लाल के रंग के जैसा काला और लाल धब्बेदार होता है इस पशु का। नेक्स्ट सवाल है कि सर्वोत्तम गलीचा नस्ल की भेड़ कौन सी है? भेड़ देखो पूछी गई है, चोकला, मारवाड़ी, मालपुरा, मेरिनो। यहां पर देखो आपको याद हो जाएगी नस्लें भी साथ में। तो सर्वोत्तम कौन सी होती है? चोकला। कौन सी नस्ल की भेड़ है भाई? चोकला नस्ल की। ए आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। देश में देखो हम बात करें तो चौवालीस भेड़ की नस्लें हैं। हिंदुस्तान में कितनी भेड़ की नस्लें पाई जाती है? चौवालीस, चौवालीस, जिनमें अधिकांश भेड़ की नस्ल गलीचा किस्म की ऊन ही उत्पादन करती है। चोकला नस्ल तो विश्व की सर्वोत्तम गलीचा भेड़ों में से मानी जाती है। राजस्थान में भेड़ों की कुल जनसंख्या लगभग नौ मिलियन है। नौ मिलियन से भी ज्यादा राजस्थान में भेड़ें देखने को मिलती है। नेक्स्ट सवाल आपके सामने है कि राजस्थान में सर्वाधिक भेड़ कहां पर पाई जाती है? ये तो देखो सर्वाधिक है, और सबसे कम कहां पर पाई जाती है? किस किस को आंसर आ रहा है कमेंट करो। सर्वाधिक भेड़ें बाड़मेर, बीकानेर, बांसवाड़ा या भरतपुर। देखो भेड़ें और बकरियां सर्वाधिक कहां पर पाई जाती है? जल्दी से कमेंट करो भाई जिसको भी आंसर आ रहा है। तो देखो सर्वाधिक जो भेड़ें और पाई जाती है बकरियां, ये अपनी बाड़मेर में पाई जाती है। कहां पर? भेड़ बकरियां बाड़मेर में है। और सबसे कम भेड़ें पाई जाती है बांसवाड़ा में। सबसे कम कहां पाई जाती है? बांसवाड़ा में। दोनों चीजें आपको नोटिस करना है भाई। राजस्थान में सर्वाधिक भेड़ बाड़मेर में है और सबसे कम बांसवाड़ा में पाई जाती है। चलो अगला सवाल, गाय की दुधारू नस्ल कौन सी है? साहिवाल, कांकरेज, थार पारकर या नागौरी। ये देखो गाय की अलग अलग नस्लें आपके सामने आ गई, यहां से आपको याद हो जाना चाहिए।
तो गाय की दुधारू नस्ल है इनमें से साहिवाल। कौन सी है? साहिवाल नस्ल है। ए आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। जो साथी ये बता रहे हैं उन सबका राइट है। इसके अलावा गाय की जो दुधारू नस्ल है वो है साहिवाल सबसे पहले, उसके बाद लाल सिंधी, गिर, गिर गुजरात में पाई जाती है, देवनी स्थल, देवनी आदि, ठीक है। अगला सवाल है कि राठी और थारपारकर किस पशु की नस्ल है? राठी और थारपारकर जो सर्वाधिक दूध देती है, गाय की, भैंस की, बकरी की या भेड़ की, किस पशु की नस्ल है? बिल्कुल इजी सवाल है और हम पहले भी कर चुके हैं। हाँ, गाय की हो जाएगी। जो साथी ए बता रहे हैं गाय, उन सब का राइट आंसर आ चुका है। देखो कुछ पशुओं की नस्लें देख लो एक बार, फिर मैं बता देता हूं, एक बार दोहरा रहा हूं ताकि आपको और ज्यादा कंठस्थ हो सके। प्रमुख नस्लें, मैं बार बार नस्लें इसलिए बता रहा हूं पशुओं की क्योंकि यहां से एक नहीं, दो नहीं, तीन सवाल आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। भेड़ की देखो कौन कौन सी नस्लें हैं, मगरा, चोकला, मेरिनो, काराकुल। अब देखो एक चीज रखेंगे हम, अपना जो ऐप है Study Exam Academy, उसमें एक अलग फोल्डर रखेंगे जिसमें पशु पशुपालन, जो पशु परिचर बढ़ती है, इससे संबंधित महत्वपूर्ण सवाल हम उसमें कवर करेंगे। या अपना टेलीग्राम WhatsApp Group ज्वाइन कर लेना, वहां पर भी हम टेस्ट सीरीज डालते रहेंगे महत्वपूर्ण सवालों की, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके। भेड़ की नस्ल होगी देखो मगरा, चोकला, मेरिनो या काराकुल। भैंस की नस्ल कौन कौन सी है? मुर्रा, सूरती, रावी, भदावरी, मेहसाणा, जाफराबादी। बकरी की है जमुनापरी, बीटल या टोगेनबर्ग। ऊंट की है बीकानेरी ऊंट, मेवाड़ी, जैसलमेरी। इसके अलावा नाचना भी है। इसके अलावा गाय की गिर, गिर ये गुजरात में सर्वाधिक पाई जाती है। थार पार का राठी जो सर्वाधिक दूध देती है, नागौरी नागौर में जो पाए जाते हैं, हैं। तो ये अलग अलग नस्लें हैं पशुओं की, ये आप ध्यान रख लेना। यहां से आपको सवाल देखने को हंड्रेड नहीं एक सौ दस परसेंट मिलेंगे। अगला सवाल है कि रेगिस्तान का चलता फिरता फ्रिज किसे कहा जाता है? देखो राजस्थान का चलता फिरता फ्रिज जिसे गरीब की गाय भी कहा जाता है, क्या कहते हैं? गरीब की गाय, गरीब की गाय भी कहा जाता है, चलता फिरता फ्रिज भी कहा जाता है। बकरी, घोड़ा, भैंस या गाय, तो राइट आंसर हो जाएगा बकरी। बकरी को गरीब की गाय भी कहा जाता है। कोई गरीब व्यक्ति, हर व्यक्ति इसको रख सकता है, ज्यादा खर्चा नहीं है, सस्ती है, है? चलता फिरता फ्रिज क्यों कहते हैं? क्योंकि जब आपका मन करे कि दूध पीना है, दूध निकाल के चाय बनानी है, तो आप दूध तुरंत निकाल सकते हैं बकरी का किसी भी समय, ठीक है। तो इसे चलता फिरता फ्रिज बकरी को कहा जाता है। बकरी को रेगिस्तान का चलता फिरता फ्रिज या रनिंग डेयरी है, घूमती फिरती डेयरी, और डबल एटीएम भी कहते हैं, क्योंकि इसे कभी भी दूध निकालकर ताजा उपयोग में हमें ले सकते हैं। तो ये फ्रिज भी एक प्रकार का लेटेस्ट। चलो नेक्स्ट सवाल है कि भदावरी भैंस के दूध में वसा कितने परसेंट होती है? पांच, सात, तेरह या आठ प्रतिशत।
तो कितने परसेंट होगी भाई? तेरह प्रतिशत होती है। तो जो साथी सी आंसर दे रहे हैं उन सबका राइट हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, भेड़ की चोकला नस्ल राजस्थान के किन जिलों में पाई जाती है? जयपुर, टोंक, कोटा, श्री गंगानगर, जालोर, उदयपुर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर और भरतपुर। चोकला नस्ल राजस्थान के किन जिलों में पाई जाती है? जल्दी से कमेंट करो। चूरू, झुंझुनू, सीकर, बिल्कुल चूरू, झुंझुनू और सीकर। सी आंसर सभी का राइट आ चुका है। जो भी साथी सी बता रहे हैं उन सबका राइट है। अगला सवाल है कि इनमें से कौन गाय की कौन सी नस्ल शुद्ध नहीं है? गाय की शुद्ध नस्ल कौन सी नहीं है? खेरीगढ़, राठी, अमृत महल, मालवी। देखो शुद्ध नस्ल नहीं है और सर्वाधिक दूध भी देती है। कौन सी नस्ल है गाय की? राठी। राठी हो जाएगी बी, बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा सा इसके बारे में देखते हैं। राठी एक संकर प्रजाति है, ये एक दिकाजी नस्ल है, द्विकाजी नस्ल है। ये 800 से एक ग्यारह, आठ सौ से लेकर 1100 लीटर दूध देती है, यानी सर्वाधिक दूध देती है। ठीक है, संकर प्रजाति है। तो आज की क्लास में कुछ सवाल हमने कवर किए और आशा करता हूं कि आप सभी दोस्तों को काफी अच्छा भी लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट करके बताएं। कुछ आपको डाउट रह गया है, कुछ पूछना है या अन्य कुछ आपको एक्स्ट्रा मैटर चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ भी आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप और WhatsApp Group में मिल जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप देख सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।